असलाम वालाईकूम एवरिवन क्लास 5 आज हम सीखेंगे मैट्स का चेप्टर 5 चेप्टर 5 दस इत लुक दशेम उसका क्वेश्चिन नमबर 7 जिसमें हमने लास्ट टाइम आगे वाले क्वेश्चिन सॉल किये हैं आज हम क्वेश्चिन नमबर 7 सॉल करेंगे जिसका क्वेश्चिन है ड्रो डॉटेट लाइन ऑन दर वाइट बॉक्स तो शो वर यू विल किप दो मेरर तो गैट दो पिक्चर नेक्स तो इट देखें यहां पर हमें एक एक्जेम्पल बताया है कि पिक्चर में हमको डॉटेट लाइन पर उसका जो मेरर हाफ है वो इस तरफ बताया हुआ है हमको लेकिन हमको इधर जो पिक्चर दिया है उसमें डॉटेट लाइन करनी है देखे अब से से कन्ड वाला क्वेस्चन देखते हैं तो second वाले क्वेस्चन में हमको यहाँ पर उसका mirror half दिया हुआ है लेकिन यह mirror half कैसे बन रहा है अब हमको इसकी dotted line करनी होगी तो चलिए देखते हैं यह वाले picture के अंदर हमको यहाँ पर कुछ इस तरह से नजर आ रहा है देखे यह है यहाँ पर है और यह जो है इसको half देखे हम इस picture को ऐसे half करके देखते है तो हमको यह picture कुछ इस तरह से नजर आ रहा है तो हमको यहाँ पर dotted line करनी होगी Students आप लोग भी इस वीडियो को देखते हुए आपकी workbook में इस exercise को solve करोगे और ऐसे dotted line draw करोगे चले question number 2 की और चलते है question number 2 है देखे हम first of all तो इस वाले को ऐसे mirror half करके देखते हैं यह कैसा नजर आ रहा है हमको चले आप हम इसके और चलते हैं तो यह हमको कुछ इस तरह से नजर आएगा और हमको यहाँ पर dotted line draw करनी होगी students आप लोग को भी अपनी workbook में ऐसे dotted line draw करना है next question 3 देखते हैं तो question 3 जो है उसमें भी आप लोगों को mirror half करना है और उसकी dotted line कुछ इस तरह से draw होगी question 4 और 5 आप as a homework करोगे चले next page पर चलते हैं page number 68 है हमारा उसमें 6 वाला question देखे यह वाले थोड़े different है इसलिए बता रही हो कि यहाँ पर 6 वाला देखे तो इस 6 वाले को हम अगर ऐसे mirror half यहाँ पर इसमें भी हमको इस तरह mirror half दिया हुआ है अब इस तरफ हमको उसका half करना है dotted line से तो देखे उसका कुछ mirror half इस तरह से हो रहा है वीडियो को देखते हुए आप लोग अपनी workbook में मेरे साथ इस question को solve करते जाओगे ऐसे आप भी dotted line draw करोगे question no.7 जो है उसमें भी इस तरह से यहाँ पर आएगी मेरे dotted line question 8, question 9, question 10 आप as a homework करोगे thank you for watching